अगनीवीर या किसी अन्य श्रेणी में भारतिय सेना में शामिल होने के लिए पंजीकरण और ओनलाइन आवेदन कैसे करें इस वीडियो में आपका स्वागत है सबसे पहले www.join.indianarmy.nic.in पर जाएं उमीदवारों को पंजीकरण प्रक्रिया के लिए अपने आधार से जुड़े मोबाईल या मैट्रिकुलेशन प्रमान पत्र साथ रखने की आवश्यकता है हम यहाँ बताएंगे कि भारतिय सेना में शामिल होने के लिए पंजीकरण कैसे करें और जो लोग पहले से पंजीकरित हैं वे सीधे वीडियो के समय चार बजकर बाईस मिनिट पर जा सकते हैं उमीदवार पंजीकरण के लिए सबसे पहले दी गई वेबसाइट पर जाएं वेबसाइट में लॉग इन करने के लिए आपको क्याप्चा टेक्स्ट दर्ज करना होगा एंटर वेबसाइट पर क्लिक करें आवे तक या तो नियमित कैडर या अगनिपत मेन्यू से पंजीकरण कर सकते हैं यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करें पंजीकरण के दौरान उमीदवार को निमलिखित वस्तुए अपने साथ रखनी होंगी आधार कार्ड या मैट्रिकुलेशन प्रमान पत्र की सॉफ्ट कॉपी आकार 5 किलोबाइट से 20 किलोबाइट के बीच OTP प्राप करने के लिए आधार से लिंक किया गया मोबाइल सक्रिय इमेल आईडी क्वालिफाइंग कोर्स की मार्कशीट पते का विवर्म रजिस्ट्रेशन करने के लिए महत्वपूर्ण निर्देश अवश्य पढ़ें कंटिन्यू पर क्लिक करें अब पर्सनल डिटेल्स के तहट आपको दो विकल्प दिखाई देंगे आधार नंबर और मैट्रिक सर्टिफिकेट आधार के साथ पंजी करन अगर आधार संख्या विकल्प का चैन करेंगे और फेज फ्रों दिजी लौकर पर क्लिक करेंगे तो आपको दिजी लौकर साइट पर पुना प्रेशिद कर दिया जाएगा यहां आपको आधार नंबर भरना होगा और नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा आपके पंजिकरित मोबाइल नंबर पर एक OTP भेजा जाएगा OTP भरे और Continue पर क्लिक करें यदि आप Allow पर क्लिक करते हैं तो आपका नाम मार्फत और जन्म तिथी स्वचालित रूप से Dizzy Locker से प्राप्थ हो जाएगी यदि आपका नाम और जन्म तिथी मैट्रिक प्रमान पत्र के साथ मेल नहीं खाता है तो आपको पंजी करण के लिए आगे बढ़ने से पहले आधार में सुधार करवाना चाहिए अब आप Balance फील्ड भरें अब Capture Text दर्ज करें Submit पर क्लिक करें अब की Email ID पर एक OTP प्राप्थ होगा अब OTP Capture Text दर्ज करें और Submit पर क्लिक करें अब आपको व्यक्तिगत विवरण, संपर्क विवरण और शिक्षा विवरण भरना होगा Join Indian Army वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए आपका Email ID ही आपका उप्योग करता नाम होगा पासवर्ड अनुभाग में अब आप दिये गए सयोजन के अनुसार लॉगिन पासवर्ड बना सकते हैं Confirm पासवर्ड में फिर से वांचित पासवर्ड दर्ज करें ध्यान दे सत्यापन कोड के समवेदी है क्याप्चा दर्ज करें और सेफ पर क्लिक करें मैट्रिक प्रमान पत्र के साथ पंजी करें यदि आप मैट्रिक प्रमान पत्र का चयन करते हैं तो आपको Dizzy Locker साइट पर पुनर्निर्देशित किया जाएगा आपको मैट्रिक बोर्ड के नाम का चयन करना होगा और आवशक विवरन भरना होगा अब फाइंड बटन पर क्लिक करें आपका नाम, पिता का नाम और जन्म तिथी Dizzy Locker से स्वता प्राप्थ हो जाएगी अब आप बैलिन्स फील्ड भरें चेश चरण आधार विकल्प के समान है यहां आपकी पंजीकरण प्रक्रिया पूरी होती है पंजीकरण प्रक्रिया के पश्चात अधिसूचना के आधार पर आवेदत नियमित कैडर या अगनिपत मेन्यू में Login या Apply Online बटन पर क्लिक कर आवेदन कर सकता है Login या Apply Online पर क्लिक करें Login पेज प्रदर्शित होगा पहले से पंजीकरण श्रेणी में अपना उप्योग करता नाम और पास्वर्ड दर्ज करें Capture Text दर्ज करें ध्यान दे सत्यापन कोड के समवेदी है Login पर क्लिक करें Dashboard प्रिष्ट प्रदर्शित होगा आपको Dropdown सूची से अनिवार्य विवरन भरना होगा यदी आप Highlight की गई किसी श्रेणी से संबंधित हैं तो क्रिप्या दी गई सूची में से चयन करें Check eligibility पर क्लिक करें अधिसूचना, शिक्षा योग्यता, शाररिक मापदंड आदी के आधार पर पात्र श्रेणी नियमित समवर्ग और अगनिवीर टैब दोनों में प्रदर्शित की जाएगी आवेदन खुला होने के आधार पर अपलाई बटन हरा या लाल होगा वांचित श्रेणी के अपलाई बटन पर क्लिक करें यदी यहां हरा है आवेदन निर्देश प्रिष्ट प्रदर्शित किया जाएगा ओनलाईन आवेदन पत्र भरने के लिए महत्वपूर्ण निर्देश पढ़ना होगा फिर कंटिन्यू पर क्लिक करें अब व्यक्तिगत जानकारी में कृप्या शेश शेत्र भरें आवशक आकार और प्रारूप के अनुसार अपना नवीन्तम फोटो और हस्ताक्षर अपलोड करें सेव और कंटिन्यू पर क्लिक करें अगला संपर्क विवरण मेनू में ड्रॉपडाउन सूची से संपर्क विवरण भरना होगा यदि पत्राचार का पता स्थाई पते के समान है तो स्थाई पते के समान चेक बॉक्स पर क्लिक करें यदि पत्राचार का पता स्थाई पते से भिन्न है तो कृप्या विवरण भरें सेव और कंटिन्यू पर क्लिक करें अब विविद विवरण मेनू में आपको ड्रॉपडाउन सूची से आवशक विवरण भरना होगा सेव और कंटिन्यू पर क्लिक करें अब शिक्षा विवरण मेनू में आपको आवशक शिक्षा विवरण भरना होगा उमीदवार जनोंने योग्यता पाठ्यक्रम कुतीन कर ली है उन्हें विशय के अंक भरना अनिवार्य है उमीदवार जो योग्यता परीक्षा में उपस्थित हो रही है उन्हें अंक भरने की आवशक्ता नहीं है एक प्रिष्ट प्रदर्शित किया जाएगा जहां आपको उल्लिखित ख्षेत्रों में सभी अंकों और विश्यों का उल्लेक करना होगा एग न्यूरों पर क्लिक कर सकते है ध्यान दे की सभी विश्यों के योग की स्वचालित रूप से गन्ना की जाती है उमीदवार अधिसूचना से सुनिश्चित करें कि उनके विश्यों और अंक आवेदित श्रेणी के लिए पात्रता मांदन से मेल खाते है अब सेव और कंटिन्यू पर क्लिक करें अब परीक्षा केंद्र मेनू में आपको अपनी पसंद के अनुसार परीक्षा के लिए पांच राज्य और शहर के विकल्प का चयन करना होगा और किसी भी शहर को दो बार नहीं चुन सकते हैं अब सेव और कंटिन्यू पर क्लिक करें त्रिप्या वह विवरन दर्स करें जहां से आवेदन भरा गया है आवेदन विवरन प्रिष्ट का पूर्वावलोकन प्रदर्शित किया जाएगा जहां आपको विवरनों को सत्यापित करना होगा भुकतान बटन पर क्लिक करने से पहले भरे हुए विवरन को सत्यापित करें भुकतान गेटवे में एक बार जब आप भुकतान बटन पर क्लिक करते हैं तो आपको SBI E-Pay भुक्तान प्रिष्ट पर पुना प्रेशित किया जाएगा जहां आपको भुक्तान करने की आवर्शक्ता है. भुक्तान UPI Credit Card, Debit Card या NET Banking के माध्यम से किया जा सकता है. एक बार किया गया भुक्तान वापस नहीं किया जाएगा. अब आपकी आवेदन प्रत्रिया पूरी हो गई है. आवेदन के इतिहास टैब में आप आवेदन की स्थिती देख सकते हैं और भुक्तान रसीद डाउनलोड कर सकते हैं. वीडियो देखने के लिए धन्यवाद.